बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल fillygostudio में। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम Unboxing करने वाले हैं HP के लैपटॉप को, जिसका मॉडल नंबर है 15s-fq2535TU, जो कि एक मिड रेंज सेगमेंट का लैपटॉप है। तो करते हैं उसकी Unboxing, देखते हैं कैसा ये लैपटॉप है, साथ ही बात कर लेते हैं उसके फीचर्स के बारे में, जानते हैं क्या कुछ खास है इस लैपटॉप में। लेकिन दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले चैनल को आप हमारे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे हमारे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ आपका होस्ट शाहिद, चलिए शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, ये रहा वो लैपटॉप जिसके Unboxing आज की इसी वीडियो में हम करेंगे। वैसे बॉक्स के इस तरफ देखेंगे तो आपको इसका प्राइस लिखा हुआ दिख जाएगा जो कि 66,688 रुपीज़ है, लेकिन ये इतना महंगा नहीं है, ये इससे कम कीमत में मार्केट में मिल जाएगा। फिलहाल जो इसका प्राइस है वो 59,000 से लेकर के 60,000 के बीच में वेरी करता है। वहीं दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर मॉडल नंबर और कुछ इनिशियल इन्फॉर्मेशन इस लैपटॉप से रिलेटेड यहाँ पर मेंशन की गई है। तो चलिए फटाफट कट वगैरह लगा करके इस बॉक्स को ओपन कर लेते हैं और देख लेते हैं लैपटॉप हमारा दिखने में कैसा है। साथ ही दोस्तों, मैं रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो को आप पूरा देखें ताकि आपसे कहीं कोई जानकारी मिस ना हो जाए। दोस्तों, सबसे पहले हमें यहाँ देखने को मिलता है एक सेटअप इंस्ट्रक्शन बुकलेट, जिसमें सिस्टम की इनिशियल सेटअप इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी गई है। और ये रहा हमारा वो मेन यूनिट, लेकिन फिलहाल के लिए इसको साइड में रख देते हैं और देख लेते हैं बॉक्स के अंदर हमें और क्या कुछ मिल जाता है। लैपटॉप के अलावा दोस्तों हमें यहाँ पर एक पावर कॉर्ड देखने को मिल जाता है, साथ ही एक 65 वाट का चार्जर भी देखने को यहाँ पे मिल जाता है, जो कि बढ़िया बात है क्योंकि जितने ज़्यादा वाट का चार्जर होगा लैपटॉप को उतनी ही तेज़ी से ये चार्ज भी करेगा। बॉक्स में बस इतना ही है, इसके अलावा बॉक्स बिल्कुल खाली है। तो वापस से आ जाते हैं अपने इस लैपटॉप की तरफ, निकाल लेते हैं इसकी साइड कुशनिंग को, साथ ही इसको इसके प्लास्टिक बैग से भी बाहर निकाल लेते हैं। दोस्तों, ये लैपटॉप नेचुरल सिल्वर कलर में आता है, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, बिल्कुल प्लेन है, यहाँ पर कोई टेक्सचर वगैरह यहाँ पर नहीं है। वहीं दोस्तों बात करेंगे इस लैपटॉप के वज़न की, तो इस लैपटॉप का वज़न 1.69 kg है, जो कि बहुत ज़्यादा भारी नहीं है और ना ही मैं इसे बहुत ज़्यादा हल्का कहूँगा, ठीक है। इस तरह के वज़न वाले लैपटॉप स्टूडेंट्स को और मार्केटिंग एग्जीक्यूटिव्स को काफ़ी पसंद आते हैं क्योंकि इन्हें कैरी करना बहुत आसान हो जाता है। दोस्तों, यहाँ आप सामने से इस तरफ से लैपटॉप को देख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा मोटा नहीं है, इसके डिज़ाइन को काफ़ी स्लिम रखा गया है। वहीं दोस्तों इस लैपटॉप के लेफ्ट साइड में देखेंगे तो यहाँ पर आपको 2 super speed USB type A port देखने को मिल जाएगा, साथ ही एक इंडिकेटर लाइट और मिल जाता है एक चार्जिंग पोर्ट। बैक साइड की तरफ देखेंगे तो ये एरिया बिल्कुल प्लेन है और यहीं पर हिंजेस वगैरह भी दिए गए हैं।
वहीं दोस्तों लैपटॉप के राइट साइड में देखेंगे तो यहाँ पर हमें सबसे पहले देखने को मिल जाता है एक HDMI port, एक USB Type-C port दिया गया है जो कि डेटा ट्रांसफ़र के लिए है। साथ ही इंडिकेटर लाइट्स आप यहाँ पर देख सकते हैं और इसके अलावा हमें मिल जाता है ऑडियो आउट और माइक इन कॉम्बो पोर्ट और मिल जाता है 3-in-1 multi card slot. वहीं दोस्तों लैपटॉप के बैक पैनल पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको दो जगह रबर स्ट्रैप लगे हुए दिख जाएंगे, जिससे इसकी टेबल पे पकड़ बनी रहेगी, ये फिसलेगा ही नहीं। साथ ही हाइट होने की वजह से एयर वेंटिलेशन भी अच्छे से हो पाएगा। यहाँ पर दोस्तों आप जो छोटे छोटे होल्स देख रहे हैं ये एयर वेंटिलेशन के लिए दिए गए हैं। साथ ही यहाँ पर आप एक विंडो 10 का भी स्टिकर देख सकते हैं। तो चलिए लैपटॉप के टॉप पैनल को ओपन करते हैं और इसी के साथ ही हमें यहाँ पर एक दिख जाता है ब्लैक कलर का लगा हुआ कीबोर्ड के ऊपर एक डस्ट पेपर, इसको भी साइड में हटा लेते हैं। तो काफ़ी कुछ इस तरह से दिख जाता है ये लैपटॉप। सिंपल डिज़ाइन, ये एक स्टैंडर्ड लुक वाला लैपटॉप है। लैपटॉप का लुक तो काफ़ी सिंपल है, लेकिन फिर भी ये देखने में बहुत बढ़िया लग रहा है। तो चलिए दोस्तों बिना समय गंवाए इस लैपटॉप को बूट कर लेते हैं और जब तक ये बूट होता है तब तक आप भी हमारे वीडियो को लाइक कर दीजिए और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों सिस्टम अब बूट हो चुका है और मैं आपको बताना चाहूँगा कि इसे फर्स्ट टाइम बूट करने में सिर्फ 5 मिनट्स लगा मुझे। वहीं दोस्तों सिस्टम को अगर मैं शट डाउन करके दोबारा से ओपन करता हूँ तो ये 6 से 7 सेकंड में ओपन हो जाता है। वहीं दोस्तों बात करूं अगर इसके स्क्रीन की तो यहाँ पर हमें 15.6 इंच का full HD micro edge anti glare display मिल जाता है, जहाँ पर हमें 250 निट्स की बढ़िया ब्राइटनेस मिल जाती है, जहाँ पर रेजोल्यूशन मिल जाता है 1920 by 1080 pixels, 45% NTSC colour gamut मिल जाता है और डेंसिटी मिल जाती है 141 पिक्सल पर इंच की। वहीं दोस्तों फुल HD और IPS screen होने की वजह से डिस्प्ले की क्वालिटी यहाँ पर बढ़िया है। मुझे नहीं लगता कि HP ने किसी तरह का कोई कॉम्प्रोमाइज़ किया है यहाँ पर। स्क्रीन की क्वालिटी वाकई बहुत बेहतरीन है। साइड से भी दोस्तों अगर आप इस स्क्रीन को देखेंगे तो कलर वगैरह यहाँ पे काफ़ी क्लियर दिखेंगे। पर्सनली मुझे इस स्क्रीन से कोई शिकायत नहीं है, यहाँ पर क्लियरिटी बहुत बढ़िया है। वहीं दोस्तों बात करूं अगर इसके इंटरनल पावर की तो यहाँ पर हमें 10 nm Superfin 1135 G7 variant वाला इंटेल कोर i5 का प्रोसेसर मिल जाता है, जिसकी बेस क्लॉक स्पीड है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ से लेकर के टर्बो बूस्ट के साथ 4.2 गीगाहर्ट्ज़। नंबर्स ऑफ कोर मिल जाते हैं 4, जो कि प्रोसेस करते हैं 8 थ्रेड्स को, और साथ ही 8 MB की इंटेल स्मार्ट कैश मेमोरी मिल जाती है। वहीं दोस्तों 4 GB की हमें 2 रैम यहाँ पर मिल जाती है, टोटल 8 GB, जहाँ पर रैम फ्रीक्वेंसी है 32 मेगाहर्ट्ज़। यहाँ पर आप देख सकते हैं 2 ऑफ 2, यानी हर एक स्लॉट में 4-4 GB की रैम का इस्तेमाल किया गया है और रैम को आप 32 GB तक एक्सपेंड कर सकते हैं। और ऐसे लैपटॉप जहां पर सिंगल रैम की बजाय डुअल रैम का इस्तेमाल किया गया हो, उन सब सिस्टम में सिस्टम की परफॉर्मेंस थोड़ी सी बेहतर हो जाती है। वहीं दोस्तों 512 GB का स्टोरेज मिल जाता है। स्टोरेज टाइप है SSD, जो कि इंटेल की तरफ से है, इंटेल 6 सीरीज का। वहीं दोस्तों बात करूं अगर इसके ग्राफिक्स की तो यहाँ पर हमें इंटेल आइरिस XE का ग्राफिक प्रोसेसर मिल जाता है।
वहीं दोस्तों इस लैपटॉप में अगर आप फोटो एडिटिंग या फिर वीडियो एडिटिंग का वर्क करते हैं या फिर गेमिंग वगैरह करते हैं तो इंटेल आयरिस एक्सी ग्राफिक होने की वजह से यहाँ पर परफॉर्मेंस आपको थोड़ी सी बेहतर मिलने वाली है। इसी के साथ ही दोस्तों ये laptop Microsoft Office home and student के साथ में आता है, जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में है। साथ ही विंडो 10 होम एडिशन दिया गया है लाइफ टाइम एक्टिवेशन के साथ, जहां पर सिस्टम आर्किटेक्चर है 64 बिट का। वहीं दोस्तों HP का ट्रू विजन HD webcam दिया गया है, जो कि integrated dual array digital microphone के साथ में है, लेकिन यहाँ पर आपको उस लेवल की क्वालिटी नहीं मिलेगी। कहने को तो ये HD है, लेकिन यहाँ पर आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस वाला वेबकैम मिल जाएगा। लेकिन अगर यहाँ पे आप थोड़ी सी लाइट वगैरह का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो क्वालिटी में थोड़ा सा इम्प्रूवमेंट और हो जाएगा। वहीं दोस्तों वाइट बैकलिट के साथ फुल साइज़ का कीबोर्ड दिया गया है, जो कि न्यूमेरिक कीपैड के साथ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और यहाँ पर की की जो गैपिंग है एक दूसरे से काफ़ी डिसेंट रखी गई है। दोस्तों HP की तरफ से यहाँ पे डुअल स्पीकर सिस्टम प्रोवाइड किए गए हैं, जिनकी साउंड क्वालिटी वाकई बहुत बेहतरीन है। यहाँ पर दोस्तों आप multi gesture support touch pad देख सकते हैं, जिसका साइज ठीक ठाक दिया गया है। साथ ही यहाँ पर लेफ्ट क्लिक और राइट क्लिक के लिए सेपरेट बटन्स दिए गए हैं, जो कि ठीक ठाक काम कर रहे हैं। क्लिकिंग साउंड इनकी बढ़िया है यहाँ पर। वहीं दोस्तों इस कीबोर्ड के की का ट्रैवल यहाँ पर आप देख सकते हैं, ना ही कम है ना ही ज़्यादा है, ठीक ठाक है। दोस्तों इस लैपटॉप में बैकलिट कीबोर्ड दिया गया है। अंधेरे में कुछ इस तरह से दिख जाता है इसका कीबोर्ड, जहां पर आप देख सकते हैं बटन्स के ऊपर जो टेक्स्ट है ये काफ़ी क्लियर दिख रहे हैं। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस लैपटॉप के पैनल को आप इससे ज़्यादा ओपन नहीं कर पाएंगे। वहीं दोस्तों इस लैपटॉप में 3 सेल 41 वाट की लिथियम आयन बैटरी प्रोवाइड की गई है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पर आसानी से 6 से 7 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। साथ ही दोस्तों इस बैटरी में फास्ट चार्जिंग का भी सपोर्ट दिया गया है। लेकिन अगर आप कोई ऐसा काम कर रहे हो जिसमें प्रोसेसर अपनी फुल स्पीड पे चल रहा हो, फुल क्षमता पे चल रहा हो, तो उस कंडीशन में भी आपको 1.5 से 2 घंटे तक का बैटरी बैकअप मिल जाएगा। इसके साथ ही दोस्तों ब्लूटूथ यहाँ पर मिल जाता है 5th version का और वाईफाई मिल जाता है 6th generation का, जहाँ पर वायरलेस कनेक्टिविटी आपको थोड़ी सी बेहतर मिल जाएगी।
तो दोस्तों ये था वो लैपटॉप जिसकी Unboxing आप सभी ने देखी और जाना इसके फीचर्स के बारे में। मेरे हिसाब से लैपटॉप बहुत बढ़िया है, खास करके प्रोग्रामर्स के लिए, एग्जीक्यूटिव्स के लिए और उन लोगों के लिए भी जो कि वीडियो एडिटिंग का वर्क करते हैं। वैसे आप सबकी क्या राय है इस वीडियो को देखते हुए लैपटॉप के बारे में, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करें, जो नए व्यूवर्स हैं वो चैनल को हमारे ज़रूर सब्सक्राइब करें। बने रहे इसी तरह से हमारे साथ, देते रहें अपना ढेर सारा प्यार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।